एक समय था जब tatamotors के इंडियन मार्केट में जगह बनाने में पसीने छूट गए थे। इंडिका की सेल गिरती जा रही थी और स्थिति यहां तक आ गई थी कि ratantata को कंपनी बेचने तक की नौबत आ गई। फिर टाटा ने मार्केट में उतारी अपनी सबसे मजबूत और दमदार गाड़ी इंडिगो मांझा, जिसने सफारी के बाद टाटा को एक बार फिर से मार्केट में खड़ा होने की हिम्मत दी। फिर साल दो हज़ार सत्रह में टाटा नेक्सॉन लॉन्च करके टाटा ने यह साबित कर दिया कि वो इस दौड़ में अभी भी शामिल है और कॉम्पैक्ट suv सेगमेंट में नेक्सॉन ने अपने कॉम्पिटिटर्स को भारी टक्कर दी। और फिर आया साल दो हज़ार उन्नीस, जब टाटा ने अपना प्लेटफॉर्म चेंज करते हुए सेगमेंट में सबसे दमदार गाड़ी लॉन्च कर दी, जिसने मार्केट में आग लगाने का काम किया। अपने बल्कि लुक्स और दमदार पावर के साथ उस गाड़ी ने टाटा को नई ऊंचाइयों तक पहुंचा दिया और अब टाटा इसी गाड़ी का facelift वर्जन लॉन्च करने जा रहा है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आदित्य आत्रे और आप देख रहे हैं the Nagari news का विशेष कार्यक्रम autogiri. tatamotors ने अपनी एक और गाड़ी का facelift वर्जन लॉन्च करने की तैयारी कर ली है और इस गाड़ी का एक टीजर भी टाटा ने हाल ही में लॉन्च किया है। हम बात कर रहे हैं tataharrier की, जो अब एक नए दमदार लुक और बेहतर इंजन परफॉर्मेंस के साथ बाजार में उतारी जा रही है। टाटा ने harrier के facelift में काफी कुछ बदलाव किए हैं, जिसमें जो split L E D headlight setup है वो आपको देखने को मिलेगा, L E D D R L strip की झलक आपको देखने को मिलेगी। इसके अलावा वर्ष दो हज़ार उन्नीस में जब टाटा ने इस गाड़ी को लॉन्च किया था तो समय समय पर काफी कुछ बदलाव भी टाटा लगातार इस गाड़ी के अंदर करता रह, करता रहा। लेकिन अब टाटा ने इस गाड़ी का जो facelift है वो उतारने की तैयारी कर ली है। माना जा रहा है कि अगले सप्ताह में जो harrier का facelift है उसकी बुकिंग शुरू हो जाएगी और लगभग चौदह या पंद्रह अक्टूबर के बाद यह गाड़ी बाजार में दिख सकती है। इस जो नया सेगमेंट है इसमें क्या कुछ बदलाव है इसे लेकर अब बात करते हैं। देखिए, एक टीजर टाटा ने भले ही लॉन्च किया हो, लेकिन एक मोटा मोटा अनुमान लगाया जा सकता है कि काफी कुछ चेंजेस जो tataharrier है उसमें देखने को मिलेंगे, क्योंकि हाल ही में जो नेक्सॉन लॉन्च हुई थी तो एकदम कंपनी ने नए नेक्सॉन का facelift वर्जन को बदल कर रख दिया था। तो बिल्कुल जो कार लवर्स हैं उनको ये जरूर एहसास होगा कि जो facelift टाटा उतारने जा रहा है harrier का, उसमें भी काफी कुछ ऐसे बदलाव देखने को मिलेंगे। अगर मोटा मोटा बात करें तो इसके अंदर जो अलॉय व्हील है नए वो मिल सकते हैं, डायनामिक टर्न इंडिकेटर और connected L E D tail lights. Cabin update में अगर बात करें तो टच स्क्रीन को बड़ा किया जा सकता है, स्पोक स्टीयरिंग व्हील को भी इसमें शामिल किया जा सकता है। इसके अलावा जो वेंटिलेटेड सीट है वो दी जा सकती है, डिजिटल ड्राइवर डिस्प्ले इसमें मिल सकता है, वायरलेस फोन चार्जिंग के साथ साथ auto climate control, A C, cruise control के साथ लेवल एडास टू भी मिल सकता है। इसके अलावा तीन सौ साठ डिग्री जो कैमरा है वो अब harrier में देखने को मिल सकता है। माना जा रहा है कि कंपनी इसे पेट्रोल और डीजल दोनों ही इंजन विकल्प के रूप में पेश कर सकती है। tataharrier facelift की बात करें तो one point five litre turbo petrol engine के साथ यह मार्केट में आ सकती है, जिसमें मैनुअल और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन दोनों ही मिल सकते हैं। इसके अलावा दो लीटर जो डीजल इंजन है उसके उसमें भी टाटा इसको पेश कर सकता है, जिसमें मैनुअल और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन दोनों मिल सकते हैं। tataharrier facelift का मुकाबला सीधे सीधे Mahindra S U V seven double O, M G Hector, Jeep Compass और हुंडई क्रेटा और इसके अलावा किया की जो सेल्टोस है जो हाल ही में लॉन्च हुई है उससे देखने को मिल सकता है। The Nagari news के autogiri कार्यक्रम में फिलहाल इतना ही। आप हमारे साथ जुड़े रहिए। नमस्कार।